आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube channel में। भारत के इतिहास से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर रोज हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, जो कि UGC NET, SET, TGT, PGT, UPSC, state PSC जैसी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। अगर आप इनमें से किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो श्रृंखला आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकता है। यहाँ पर मैं केवल क्वेश्चंस के आंसर नहीं बताता हूँ, उन क्वेश्चंस को मैं डिटेल में एक्सप्लेन करने की भी कोशिश करता हूँ। जो ऑप्शंस होते हैं उनके बारे में भी डिटेल में बताया जाता है। क्वेश्चन पर चलते हैं सीधे। पहला क्वेश्चन दिया है, किस सिख शासक ने ईसाई धर्म अपना लिया था? बड़ा अच्छा क्वेश्चन हो सकता है। तो देखिएगा, महाराजा रणजीत सिंह जिन्होंने सिख साम्राज्य की स्थापना की थी, तो इनकी मृत्यु हो जाती है अठारह में, जिसके बाद इनके जो बच्चे हैं वो लोग जो है महाराजा बनते हैं। सिख साम्राज्य के चार शासक आते हैं, दलीप सिंह, नौनिहाल सिंह, खड़ग सिंह, एक और है शेर सिंह शायद, कुछ ऐसा कुछ नाम है। तो ये सब जो है चार शासक आते हैं अठारह से लेकर के अठारह तक आने वाले दस वर्षों तक। तो इनमें से किसी शासक ने जो है ईसाई धर्म अपना लिया था, वो थे महाराजा दलीप सिंह। महाराजा दलीप सिंह जो कि सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे या फिर कहें अंतिम महाराजा थे। ये अल्पायु थे, मतलब बच्चे थे, और इनको जो है ना, जब द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध होता है तो महाराजा दलीप सिंह को रानी जिंदा के साथ, इसकी जो माता होती है ना दलीप सिंह की, उसके साथ विलायत भेज दिया जाता है, इंग्लैंड भेज दिया जाता है, जहां पर इसको जो है कन्वर्ट कर लिया जाता है और ये जो है अठारह में ईसाई धर्म अपना लेता है महाराजा दलीप सिंह। लेकिन जब ये वापस आते हैं ना भारत, तो फिर बाद में वापस से सिख धर्म को अपना लेते हैं। तो इन्होंने जो है ईसाई धर्म अपनाया था, लेकिन बाद में वापस से सिख धर्म में आ गए थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दिया है, निम्न में से भगत सिंह जी किन छद्म नामों से पत्रिकाओं में लेख लिखा करते थे? शहीद भगत सिंह जी के बारे में आप सभी को पता होगा, शहीद ए आजम के नाम से इनको जाना जाता है। तो ये जो है ना छद्म नामों से, छद्म का मतलब होता है गुप्त या फिर कुछ झूठे नाम सीधा हम लोग बोल सकते हैं। होता क्या था कि उस जमाने में, अंग्रेजों के जमाने में कोई भी व्यक्ति ना अपने मूल नाम से कोई क्रांतिकारी टाइप का चीजें नहीं लिख सकता था, क्योंकि उसके गिरफ्तार होने का खतरा होता था। अगर कोई अपने मूल नाम से लिखेगा तो अंग्रेज उसको खोजबीन करेंगे और बाद में पकड़ ही लेंगे। लेकिन अगर किसी झूठे नाम से, छद्म नाम से लेख लिखेंगे तो भाई उसके पकड़े जाने की जो संभावना है वो कम होगी। तो भगत सिंह जो है वो काफी लिखा करते थे, पत, पत्रकार के रूप में उन्होंने काफी समय तक कार्य किया था, काफी सारे पत्र पत्रिकाओं में उनके लेख छपा करते थे। तो इनके द्वारा जिन छद्म नामों का प्रयोग किया जाता था, अगर मैं बलराज की बात करूं तो ये चंद्रशेखर आजाद जी का छद्म नाम था बलराज। बलवंत सिंह ये जो है भगत सिंह आजाद इस नाम से लिखा करते थे। अर्जुन नाम से भी इनके कुछ लेख प्राप्त हुए हैं। इनके अलावा, इन दोनों के अलावा, बलवंत सिंह अर्जुन के अलावा इनका एक नाम मिलता है C S B S Sandhu, B S Sandhu. ये मतलब बलराज, मतलब बलवंत सिंह संधू, इसी का जो है शॉर्ट नेम होना चाहिए मेरे ख्याल से, बलवंत सिंह संधू इस नाम से लिखते रहे होंगे, तो उसी को जो है बी एस संधू किया गया होगा, आ, मतलब उस नाम से भी उन्होंने लिखा होगा। इसके अलावा विद्रोही नाम से भी इनके लेख मिले हैं। विद्रोही नाम से ये जो कीर्ति है ना, ये पत्रिका है, कीर्ति पंजाबी पत्रिका है, जिसमें विद्रोही के नाम से इन्होंने लेख लिखा है। वहीं अगर हम प्रताप की बात करें तो ये भी एक पत्रिका है जो कि कानपुर से निकला करती थी और इसमें जो है बलवंत सिंह के नाम से ये लेख लिखा करते थे। प्रताप पत्रिका के जो संपादक थे गणेश शंकर विद्यार्थी, ये जो है क्रांतिकारी पत्रकार के रूप में जाने जाते हैं भारतीय इतिहास में, और इन्हीं की पत्रिका थी प्रताप, और इन्हीं के यहाँ जो अपने भगत सिंह है वो छद्म नाम मतलब बलवंत सिंह के नाम से लेख लिखा करते थे, तो इसको ध्यान में रखेंगे। और बलराज किसका नाम था? तो चंद्रशेखर आजाद का। तो यहाँ पर आपका दो और तीन जो है आंसर होगा, दो तीन मतलब ब जो है आपका उत्तर होगा। अगला क्वेश्चन दिया है, चष्टण किस वंश से संबंधित राजा था? तो भाई चष्टण जो है ना, ये कार्दमक वंश का राजा था, कार्दमक, कार्दमक वंश का राजा था। और आगे चल करके इसी कार्दमक वंश में फिर एक और राजा होता है जिसको हम रुद्रदामन के नाम से जानते हैं, मतलब कि ये जो है शक वंश का था। देखो शकों में ना काफी सारे अलग अलग वंश निकले थे, या फिर कहें अलग अलग उनके भाग थे, उन्हीं में से एक था कार्दमक। कार्दमक वंश का संस्थापक था चष्टण, और इनके द्वारा जो है भारत में आ, सिक्कों में जो है लेख वगैरह लिखने की शुरुआत की गई थी। मैं वो किसी अगले वीडियो में, आने वाले वीडियोस में उसको अच्छे से बताऊंगा। थोड़ा सा मुझे याद आ गया, बट अभी उस चीज को आप लोग नोट डाउन मत करिएगा। बाकी ये ध्यान रखना है कि चष्टण जो है शक वंश के कार्दमक वंश का, या फिर हम इसको बोल सकते हैं कार्दमक शक वंश का संस्थापक था चष्टण। बाकी हुण, कुषाण, यूनानी ये सब जो है भारत में आक्रमण करने वाले शासक थे। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, महात्मा बुद्ध ने प्रथम, महात्मा बुद्ध के प्रथम गुरु अलार कलाम का संबंध किस गणराज्य से था? तो देखो महात्मा बुद्ध के समय में सोलह महाजनपद हुए हुआ करते थे और दस गणराज्य हुआ करते थे। गणराज्य जहां पर राजा का शासन न हो करके जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों का शासन होता था। हालांकि आज के समान वोट दे करके वो अपने प्रतिनिधियों को नहीं चुनते थे, लेकिन फिर भी जो है राजा नहीं होता था, जनता के प्रतिनिधि टाइप के कुछ लोग होते थे। एक प्रकार से ना किसी जो घराना मतलब कुछ व्यक्तियों के समूह के हाथों में सत्ता होती थी। दस गणराज्य थे बुद्ध के समय में। तो अलार कलाम जो कि बुद्ध के प्रथम गुरु थे, जिन्होंने वैशाली में गौतम बुद्ध को दीक्षा दी थी, तो ये किस गणराज्य के थे? तो भाई ये केशपुत के थे, केशपुत। देखो अगर हम रामगाम की बात करें तो यहाँ के लोगों को बोला जाता था कोलिया, रामगाम के कोलिया। अलकप्प के लोगों को बुल्ली बोला जाता था, अलकप्प के बुल्ली। पीपलीवन के मौर्य, पीपलीवन जो गणराज्य था वहां के लोगों को मौर्य बोला जाता था। वहीं केशपुत के लोगों को कलाम कहा जाता था। मतलब इनकी जाति या सरनेम रही होगी, इसलिए इनके नाम के बाद अलार कलाम लगा हुआ है। तो ये केशपुत गणराज्य से संबंधित थे। अगला क्वेश्चन दिया है, वेब मिलर का संबंध है। वेब मिलर जो कि एक यूरोपियन पत्रकार थे और महात्मा गांधी जी से बड़े प्रभावित थे और महात्मा गांधी जी के आंदोलन को रिपोर्टिंग करने या फिर कहें महात्मा गांधी जी के बारे में अधिक से अधिक जानने के लिए और दुनिया तक पहुंचाने के लिए ये भारत आए हुए थे। दांडी यात्रा के समय ये गांधी जी के साथ थे और गांधी जी के जो अठहत्तर स्वयंसेवक थे ना, जो कि साबरमती से दांडी तक पैदल यात्रा गए थे, उनमें से एक वेब मिलर भी था। मतलब कि ये सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित था वेब मिलर, नाम ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन दिया है, बंदी जीवन किसकी आत्मकथा है? बंदी जीवन, बंदी जीवन जो है काफी फेमस पुस्तक है या फिर कहें जीवनी या आत्मकथा इसको बोलना चाहिए। आ, हाँ, आत्मकथा, आत्मकथा ही तो मैंने लिखा है। तो बंदी जीवन जो है काफी प्रसिद्ध आत्मकथा है और भारत में जब क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत हुई ना, तो उस समय जो फेमस, जो प्रसिद्ध जो क्रांतिकारी थे उनके द्वारा यह लिखा गया था और यह पुस्तक जो है आगे आने वाले अन्य क्रांतिकारियों के लिए आ, क्या बोलना चाहिए, एक प्रेरणा स्रोत के रूप में काम आता था यह जो पुस्तक है या फिर यह आत्मकथा। तो किसकी है? यहां पर अगर जो भी बच्चा चंद्रशेखर आजाद लगा रहा है ना, तो भाई वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है, क्योंकि भाई चंद्रशेखर आजाद तो कभी बंदी बनाए ही नहीं गए थे, कभी मतलब जेल में थे ही नहीं, तो वो इस टाइप का पुस्तक लिख ही नहीं सकते, बंदी जीवन टाइप का। अगर हम बात करें विनायक दामोदर सावरकर, ये जेल में थे काफी लंबे समय तक। भगत सिंह को भी जेल यात्रा करनी पड़ी थी और इनको तो फांसी दिया गया था। सचिंद्रनाथ सान्याल, इनको भी जो है जेल में काफी यातनाएं दी गई थी। तो यह जो आत्मकथा है वो सचिंद्रनाथ सान्याल जी ने लिखी थी और इसका पंजाबी में अनुवाद किया था भगत सिंह ने, ये भी आप लोग ध्यान में रखेंगे। विनायक दामोदर सावरकर, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और विनायक दामोदर सावरकर पहले भारतीय थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्रांति माना, नहीं तो इनसे पहले इन्होंने ना 1907 में यह पुस्तक लिखी थी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, लेकिन उससे पहले जो है ना भारतीय लोगों ने कभी भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को क्रांति नहीं माना, तो ध्यान रखना इस चीज को भी। अगला क्वेश्चन दिया है, मुंतखब अत तवारीख किसकी रचना है? मुंतखब अत तवारीख ये रचना जो है बड़ा इंपॉर्टेंट है, काफी बार पूछा जाता है। अब्दुल कादिर बदायूनी इसकी रचना है। अब्दुल कादिर बदायूनी जो कि मुगल बादशाह अकबर के समकालीन हैं और अकबर के बहुत बड़े आलोचक थे और अकबर के दरबार में रहा करते थे, ध्यान रखेंगे इस चीज को। और अब्दुल बद, अब्दुल कादिर बदायूनी की इस पुस्तक मुंतखब अत तवारीख, इसमें जो सबसे खास बात है ना, अकबर के समय का इतिहास देखने को मिलता है, लेकिन इसने जो है अपनी इस पुस्तक में अकबर और अबुल फजल, अबुल फजल जो कि अकबर का बहुत बड़ा चमचा था या फिर बोले उसका बहुत खास था, और अबुल फजल ने एक पुस्तक लिखी थी अकबरनामा, अकबरनामा, जिसमें उसने अकबर के लगभग लगभग 46 वर्षों का इतिहास लिखा, मतलब अकबर के शासनकाल के 46 वर्षों का इतिहास लिखा था अबुल फजल। वो तो पूरे अकबर ने जितने साल शासन किया पूरा इतिहास लिख लेता, लेकिन अकबर के पुत्र सलीम जो आगे चल करके जहांगीर के नाम से बादशाह बना, उसके एक मित्र ने उसकी हत्या करवा दी थी। हालांकि सलीम ने ही हत्या करवाई थी, सलीम के कहने पर ही सलीम के मित्र ने अबुल फजल की हत्या करवा दी थी। तो अकबरनामा में अबुल फजल ने अकबर की बहुत प्रशंसा की है, मतलब कि अकबर के जो आलोचनात्मक कार्य है ना, चाहे वो चित्तौड़ में अकबर ने जो कत्लेआम करवाया था या फिर अकबर ने मजहर की घोषणा की थी, अकबर के मतलब ऐसे कार्य जो अकबर को विलन के रूप में दिखाता हो, वैसे चीजों को अबुल फजल ने नहीं लिखा है। क्यों? क्योंकि अबुल फजल सरकारी इतिहासकार था, तो जैसा अकबर को ठीक लगा वैसा उसने लिखा। एक तरह से ये बोलना चाहिए कि अबुल फजल का जो अकबरनामा है वो अकबर को खुश करने के लिए लिखा गया था। लेकिन जो बदायूनी है उसने जो है बिल्कुल भी किसी चीज की चिंता नहीं की और उसने अबुल फजल और अकबर का काफी आलोचना किया है। तो जब भी हम अबुल फजल के अकबरनामा को पढ़ते हैं ना, तो उसके साथ मुंतखब अत तवारीख को भी पढ़ना आवश्यक है, क्योंकि अबुल फजल ने अकबर का जिस प्रकार से अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन किया है ना, उसका खंडन हमको मुंतखब अत तवारीख में देखने को मिलता है। क्योंकि जो अबुल फजल था वो सरकारी इतिहासकार था, जबकि बदायूनी जो है अकबर का आलोचक था। तो ध्यान रखेंगे, अबुल फजल की रच अबुल फजल की रचना अकबरनामा, बदायूनी की रचना मुंतखब अत तवारीख। और ये चीज को भी ध्यान रखना है कि बदायूनी अकबर का बहुत बड़ा आलोचक था, प्लस वो उसके ही दरबार में रहा करता था, ये ध्यान रखेंगे। और जो अकबर ने जो इबादत खाना शुरू किया था ना, उसमें भी जो बदायूनी है वो बराबर पार्टिसिपेट करता था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की और अगला क्वेश्चन दिया है खन खमनोर खमनोर का युद्ध संबंधित है। खमनोर का युद्ध, तो भाई खमनोर का युद्ध किससे संबंधित है? अगर हम खमनोर की बात करें ना, तो ये जो है आ, राजस्थान में एक जिला है राजसमंद करके, राजसमंद करके एक जिला है राजस्थान में, वहां पर एक छोटा सा गांव या कस्बा इसको हम लोग बोल सकते हैं खमनोर का, और इसका जो संबंध रहा है मुगल काल से ही रहा है। और यहाँ पर जो तीनों युद्ध दिया हुआ है, पानीपत का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध, तृतीय युद्ध भारत में लड़े गए थे। पानीपत का जो पहला युद्ध है वो 1526 में, दूसरा युद्ध जो है 1556 में, तीसरा युद्ध जो है 1761 में। लेकिन जो खमनोर का युद्ध है उन इसका इन तीनों से कोई संबंध नहीं है। खमनोर के युद्ध का संबंध है हल्दी घाटी के युद्ध से। हल्दी घाटी का युद्ध जो कि 1576 में लड़ा गया था। एक तरफ मेवाड़ के महाराणा प्रताप थे तो दूसरी तरफ मुगल बादशाह अकबर की सेना थी। यहां पर मुगल बादशाह अकबर की सेना का नेतृत्व कर रहे थे आमेर के कछवाहा राजा मानसिंह, जो कि मुगल बादशाह अकबर के सेनापति थे। यहाँ पर बदायूनी भी राजा मानसिंह के साथ थे, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। और बदायूनी जिसका मैं अभी जिक्र कर रहा था, मुंतखब अत तवारिख, इसमें ना बदायूनी ने हल्दी घाटी के युद्ध का काफी अच्छे से विवरण लिखा है कि किस तरह से महाराणा प्रताप की जान उसके जो भरोसेमंद सरदार झालामान सिंह उसने जो है बचाई थी। ये सारा कुछ उसने लिखा है। और ये भी लिखा है कि जो महाराणा प्रताप थे उन वो कितने वीरतापूर्वक लड़ा था, तो वो चीज भी उसने जो है लिखा है। तो ध्यान रखेंगे खमनोर का युद्ध जो है हल्दी घाटी के युद्ध से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने किस स्थान आ, से होना चाहिए था, किस स्थान से दिल्ली चलो का नारा दिया था? तो भाई ये नारा दिया था इन्होंने सिंगापुर से 1943 में, 1943 में सिंगापुर से दिल्ली चलो का नारा दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लखनऊ के किस नवाब का मकबरा दिल्ली में स्थित है? तो भाई लखनऊ के किस नवाब का मकबरा दिल्ली में स्थित है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन हो सकता है ये। लखनऊ के नवाबों के संबंध में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसका आंसर होगा सफदरजंग। सफदरजंग जिसका शासनकाल था सत्रह सौ उनचालीस से सत्रह सौ चौवन तक। सत्रह सौ चौवन में इसकी मृत्यु हो जाती है और इसका जो मकबरा है ना दिल्ली में स्थित है। ध्यान रखना, इसकी मृत्यु हालांकि लखनऊ में हुई थी, मगर जो सफदरजंग है वो लंबे समय तक दिल्ली की राजनीति में काफी व्यस्त रहा और मुगल साम्राज्य का ये वजीर तक रहा सफदरजंग। तो दिल्ली की राजनीति में इसका महत्वपूर्ण रोल रहा है उन वर्षों में सत्रह से सत्रह के बीच। और इस बीच जो है ना मराठे उत्तर भारत में काफी सक्रिय हो रहे थे। तो वो जो उस समय की जो राजनीति थी जो कि काफी उलझी हुई थी, सफदरजंग जैसे एक कुशाग्र राजनीतिज्ञ ने उसको अच्छी तरह से हैंडल करके रखा हुआ था। तो जब इसकी मृत्यु होती है तो इसका मकबरा जो है दिल्ली में बनवाया जाता है, जो कि आज भी मौजूद है और देखने लायक है। लोग जो है उसको देखने भी जाते हैं। सफदरजंग का मकबरा दिल्ली में स्थित है। इसके अलावा एक और चीज ध्यान रखना कि दिल्ली में ना एक सड़क का नाम भी है, सफदरजंग रोड, ये भी ध्यान रखेंगे। तो ये लखनऊ के नवाब है। बाकी आसफुद्दौला, शुजाउद्दौला, सादत अली खां, ये सब जो है लखनऊ के नवाब थे। इनमें से जो जो शुजाउद्दौला है ये फेमस था, जो कि जो पानीपत का जो तीसरा युद्ध लड़ा गया था ना सत्रह सौ इकसठ में मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच, तो उसमें भी जो है शुजाउद्दौला ने पार्टिसिपेट किया हुआ था। ये जो है ना अहमद शाह अब्दाली की ओर से लड़ा था मराठों के खिलाफ। इसके बाद सत्रह में जब बक्सर का युद्ध होता है उसमें भी जो है ये जो शुजाउद्दौला है उसमें भी पार्टिसिपेट करता है। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुई है, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो जरूर बताइएगा। इसके अलावा आपके जो भी सुझाव हो उसको भी जरूर बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके आप शेयर कर दिया करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह के और वीडियो देखना हो तो। और वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।